नमस्कार विरास्ते हिंदोस्तान में आपका स्वागत है सबसे पहले बात करेंगे राहो रोड़ सित एक हॉस्पिटल की प्रीट स्पेसिलिस्ट नामक इस हॉस्पिटल में एक नवजाज शीशू की मौत हो गई नवजाज शीशू की मौत पर उसके अभी भावक और इलाके लोग के लोग भड़क उठे उन्होंने राहो रोड़ पर जाम लगाया और हस्पिताल प्रबंदक कमिटी के खिलाब जम कर नारेबाजी की जो मौत शीशू है उसके पिता का रोब था कि डॉक्टर और डॉक्टरों का स्टाफ बिलकुल लापरवा है इन्होंने बच्चा जब बिमार हुआ बच्चा तरप रहा था बार बार परवार इनको संदेश दे रहा था बावजूद इसके इन्होंने आने में देर की जब तक डॉक्टर और बाकी स्टाफ ने आकर बच्चे को देखा तब तक उसकी मौत हो चुकी थी मृतक के मृतक शीशू के पिता मोहन जी सिंग ने जो अस्पताल कमेटी है उसके उपर बहुत गंबीरे रोप लगाए लंबा जाम लग गया राहो रोड पर जिस पर पुलिस को सूचना मिली पुलिस मौके पर पहुंची और पुलिस ने परदर्शन कारियों को उनके जो मांगे थी उनको मानने का भुरूसा दिया उसके बाद ये धरना हटा क्या कहा मोहँजीर सिंग ने जिसका वो शीशू छोटा बच्चा उसका था नहीं प्रीज़े होस्पिटल आए यार फेरे फास्पेटे एना ने नॉर्मल केज क्या था गंदे नॉर्मल हो ये ना चार बही तक उसी चार बही तक बेट तरो प्राब्लम नी यागी थोड़ा बच्चा बिल्कुल ने अपने साजन कुमार ने उना उदासरे ने भी मेरे बेटे दी डिलीवरी दे टाइम मी एच्छे कोई होस्पिटल आ प्रीद होस्पिटल उच्छे नेगलिजिशना देच्छ होगी ता वह सी जो गाइड़ लाइन जो सुप्रीम कोड दिया ने उदे मतावक आसी कारवाई शुरू करती है बच्चे दे फादर दा ब्यान लिख लिया उन्हों आसी डीडिया रिकॉर्ड कर रहे हैं कल नों आसी बोर्ड बनाके सिवल सर्जन रोकेस्ट करके बोर्ड बनूगा एदा बोर्ड तो बाद जो भ करो करे ने हो जो